Hello friends, welcome to YouTube channel EDUCATION NIKETAN. आज के हम इस वीडियो में 67th BPSC notification को रिलीज होने में देरी क्यों हो रही है, इसके कारणों और प्रभात खबर में 67 BPSC को लेकर एक खबर छपी है, उस पर चर्चा करेंगे। पहली बात, BPSC के परीक्षा नियंत्रक अमरेंद्र कुमार ने कहा था कि परीक्षा का विज्ञापन सिक्सटी सेवेंथ का 20 सितंबर को जारी कर दिया जाएगा। इसके बावजूद भी 20 सितंबर को 67 BPSC परीक्षा का NOTIFICATION जारी नहीं किया गया है। कारण सामने आ रहे हैं कि चूंकि जिन विभागों से रिक्तियां आने वाली थी उन विभागों ने अभी तक रिक्तियां नहीं भेजी हैं। अब 67 BPSC के रिगार्डिंग प्रभात खबर में जो न्यूज छपी है, अगर उसकी माने तो 67 BPSC में डीएसपी और अन्य पदों की 103 रिक्तियां और शामिल होंगी। एक दो दिन में आयोग को इन रिक्तियों की मिल जाने की उम्मीद है। इसके बाद परीक्षा का विज्ञापन निकाल दिया जाएगा। नई रिक्तियों के आने के बाद इनकी संख्या 606 हो जाएगी, वर्तमान में 503 है। इनमें एसडीएम के 88 और ए सॉरी आरडीओ के 133 पद शामिल हैं। जो 103 पद जुड़ने वाले हैं उनमें बिहार पुलिस सेवा के अंतर्गत डीएसपी, तीन चार और विभागों की रिक्तियां हैं। इनकी आने के इंतजार में ही BPSC ने अभी 67 BPSC प्रारंभिक परीक्षा का आयोग सॉरी विज्ञापन नहीं निकाला है। इनके आते के साथ विज्ञापन निकाल दिया जाएगा। किसी वजह से यदि अगले एक दो दिन में ये रिक्तियां आयोग को नहीं मिल पाती हैं तो आयोग 503 पदों की रिक्तियों के साथ ही विज्ञापन निकाल देगा। बाद में इन रिक्तियों को NOTIFICATION के माध्यम से 67 BPSC में शामिल कर लिया जाएगा। फिर अब कोई नई बात नहीं है इस न्यूज़ में। ये कहते हैं कि स्टार्टिंग में 225-300 पद थे, फिर 500 पद हुए और 600 प्लस पद हो गए हैं। हमारे जो सूत्र हैं उनका कहना है कि पदों की संख्या सिक्सटी सेवेंथ में 800 के आसपास जरूर रहेगी, क्योंकि बीपीआरओ की माने तो बीपीएस और एसआर के पद इसमें ऐड होने वाले हैं और जी इसके बाद पदों की जो संख्या है वो 800 के करीब अंततः हो जाएगी। यानी कि NOTIFICATION अगर कम पदों के लिए भी आता है तो अंततः आप मान के चलें कि 67 BPSC में 800 के करीब पद रहेंगे। NOTIFICATION दो दिन चार दिन जरूर विलंब हो जाए, लेकिन NOTIFICATION अब रिलीज होगी, इसमें कोई संदेह नहीं है। आप पूरी तैयारी के साथ लगे रहें। धन्यवाद।